नमस्कार व्यक्ति होने के बारे में है जिस पर दूसरे लोग भरोसा कर सकें उस व्यक्ति के बारे में सोचें जो जिम्मेदारी का प्रतीक है वे सिर्फ वादे नहीं करते वे उन्हें रखते हैं यदि वे किसी कार्या या परियोजना के लिए प्रतिबद्ध है तो वे ये सुनिश्चित करते हुए उसका पालन करते हैं। ऐसे ही एक व्यक्ति थे मेवार के राजा महराणा प्रताप, जिन्होंने अपने जिम्मेदारी का पालन करते हुए मुगल समराज्य के खिलाफ लडाई लड़ी। महराणा प्रताप ने आखरी सांस तक अपने समराज्य की रक्षा की जिम्मेदारी का निर्वाह किया और भारती इतिहास में महत्त पूर्ण स्थान प्राप्त किया। जिम्मेदारी महज दाईत्मों से आगे तक फैली हुई है। यह नैतिकता और सदाचार के दाईरे में उतरता है। यह ऐसे विकल्प चुन्ने के बारे में हैं जो कठिन निर्णयों का सामना करने पर भी किसी के मूल्यों और सिधान्तों के अनुरूप हो। एक जिम्मेदार व्यक्ती अपने नैतिक मूल्यों से समझौता नहीं करता। वे जो सही है उसे करने में द्रढ रहते हैं ना कि केवल वही करने में जो आसान या सुविधा जनक है। व्यापक सामाजिक संदर्भ में जिम्मेदारी एक सामप्रदाईक पहलू लेती है। इसका अर्थ है एक बड़े समुदाय के सदस्यों के रूप में अपनी भूमिकाओं को पहचानना और दूसरों पर हमारे कारियों के प्रभाव को स्वीकार करना। समाजिक जिम्मेदारी में समाज की भलाई में सक्रिय रूप से योगदान देना शामिल है। तो जिम्मेदारी की भावना हमें उन गलतियों की जिम्मेदारी लेने और उनसे सीखने के लिए मजबूर करती है। यह हमारी खामियों को स्वीकार करने और उन्हें विकास और आत्म सुधार के अफसरों की रूप में उपयोग करने के बारे में है। इसके अलावा जिम्मेदारी विश्वास का एक महतुपूर्ण घटक है विश्वास मजबूत रिष्टों की नीव है चाहे व्यक्तिगत जीवन हो या व्यावसाइक जीवन जिम्मेदार व्यक्ति विश्वशनिय और सुसंगत होते हैं और यह विश्वशनियता समय के साथ विश्वास पैदा करती है लोग उन लोगों पर भरोसा करने और सहयोग करने की अधिक संभावना रखते हैं जो उच्चिस्तर की जिम्मेदारी प्रदर्शित करते हैं संग्षेप में जिम्मेदारी वेहनैतिक दिशा निर्देश है जो हमारे कारियों और निर्णयों का मार्ग दर्शन करती है यह वादे निभाने, सिध्धानतों को कायम रखने और दूसरों और समाज पर हमारी प्रभाव को पहचानने के बारे में है अंततह यह हमारे चरित्रों और अखंडता का प्रतिबिम्ब है जो दुनिया के साथ हमारे जुडने के तरीके और दूसरों द्वारा हम पर रखे गए भरोसे को आकार देता है इसी सोच के साथ आईए हम सभी ये प्रतिग्या करें कि हम अपनी जिम्मेदारियों को निभाएंगे और सम्रधी, सफलता और समाज में सकारात्मत परिवर्तन लाने के लिए जिम्मेदारी को पूरा करेंगे